विगत कुछ दिनों से COVID-19 से संक्रमित मरीजों की संख्या अनियंतरित रूप से फैल रही है जिसके चलते आंगनबाडी, विद्याले और कॉलेजों को पुना बंद कर दिया गया है जिससे हम सभी को सुरक्षित रहना है प्रदेश में विद्याले बंद है लेकिन सिक्षकों को विद्याले बुलाया जा रहा है सिक्षकों का विद्याले में पढ़ाने के अलावा कोई कारे नहीं होता ओनलाइन पढ़ाई वे घर से भी करा सकते हैं जिसका रिपोर्ट पोटल से मिल जाता है वर्तमान में बहुत से सिक्षक कोविड से संक्रमित हो रहे हैं और वाहक क को चाहिए कि सिक्षकों को घर पर ही रहकर ऑनलाइन पढ़ाने का कारे सौपा जाए अत्वा बारी-बारी से शालाओं में बुलाया जाए जिससे संक्रमर का खत्रा कम हो COVID-19 के रोक्थाम के लिए vaccination का कारे भी जारी है एक अप्रेल से 45 वर्ष से अधिक उम्रवाले सभी नागरिकों को वेक्सिनेट किया जाना है जिसमें सिक्षकों की भी मदत लेने की तैयारी है इसके लिए कुछ जिलों में विधिवत आदेश जारी किया गया है ज्यातव्व है कि Contact Tracing के कारे में सिक्षक अपने करतव्यों का पालन कर रहे है सिक्षकों को vaccination कारे में सम्मिलित करने से संगठन को कोई आपत्ती नहीं है पर हमारी सिक्षकों के स्वास्त के प्रती कुछ चिंताएं है उसे duty लगाते समय ध्यान रखा जाए बहुत से सिक्षक गंभीर बिमारियों से ग्रस्त हैं ऐसे सिक्षकों को इस duty से अलग रखा जाए महिलाएं जिनके छोटे बच्चे हैं उन्हें छूट प्रदान की जाए सभी सिक्षकों का vaccination किया जाए स्वास्त कर्मियों की तरहा सिक्षकों का भी भीमा किया जाए कोरोना केट, मास्क, सैनिटाइजर, आदी सामगरी उपलब्द कराया जाए जब से कोरोना संक्रमान का दोर प्रारब हुआ है तब से प्रदेश की सिक्षकों की duty सभी छेतर में लगाई जा रही है चाहे मोहला क्लास हो, चाहे औरलाइन क्लास हो, चाहे रिल्वे इस्टेशन में तैनाती हो चाहे कॉल सिंटर में duty हो, कॉंट्रेक ट्रेसिंग का काम हो प्रदेश सिक्षक लगातार पुरी तरमेता से अपनी duty निभा रहे है और राज्यसासन से सुरू से पांग करते हैं आ रहे हैं कि भी हमको फ्रंट लाइन कोरोना वारियास का दर्जा दिया जाए साथ ही साथ हमारा पचास लाग का बिमा किया जाए लेकिन लगातार राज्यसासन हमारी मागों की अंदेखी करती आ रही है जो इस बीच में हजारों की संख्या में प्रदेश के जो सिख्षक है मौत की गाल में सब समा चुके हैं और लगातार सिख्षकों की मौत की खबरे आ रही है क्योंकि इस पूरे कोरोना काल में वह अपनी duty को बखो भी निभा रहे है और अभी राचे सासन का डिर्देश है कि वेक्σιनेसन में हमारी duty लगाई जा रही है हम इसका स्वागत करते हैं लेकिन वेक्सनेसन में duty लगाने के पहले पुरे प्रदेश के सभी सिख्षकों का वेक्सनेसन किया जाए और वेक्सिनेशन में डूटी जो है जिनके छोटे बच्चे हैं ऐसी महिलाएं हैं जो गंभी बीमारी से ग्रस्त हमारे सिक्षक हैं ऐसे लोगों की डूटी ना लगाई जाए हम सासन और प्रसासन दोनों से इसकी मांग करते आ रहे हैं लेकिन 50 लाग का बीमा कभर किया जाए पूरे प्रदेश की कोरोन सिक्षकों का वेक्सिनेशन किया जा उसके पश्चात ही डूटी लगाई जाए अन्यता जो है संग जो है इस डूटी का विरोध करने के लिए बाद दे होगा जिसकी पूरी जिम्मेदारी सासक और प्रसासन की होगी विरेंद दुबे प्रदेश सद्रक शत्रिजगर साले सिक्षक संगर